हेलो एब्रिवन आपका एक वासीर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फिरेस वीडियो पे तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ मोतिलाल ओस्वाल मीट के फंड डायट ग्रोथ के बारे में इसमें मैं आपसे डिसकस करूंगा कि यह जो मु साथ मैं आपसे डिसकस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस मुच्वल फंड में कुछ पैसा जमा कि होते तो पिछले एक साल तीन साल पांच साल में आपको क्या रिटन देखने को मिलता और लास्ट मैं आपसे डिसकस करूंगा कि क या हमें मोतिलाल ओस्वाल मीटकाफ फंड डायट गोथ का अंदर इन्वेस्मेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए अगर आपने और रेडि इन्वेस्ट किया है तो क्या अपना साइप या फिर लंसम को कंटिन्यू रखेंगे या फिर इसके अपना पैसा निकाल करेंगे का सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसकी एक साल के अ पर में तो हम लोग एन्वेयर मींống कर देंकि अ으로 रेटन है सब zap आप यह अच्छा रिटन दिया है क्या अगले साल फिर यह रिटन मुझे देखने को मिल सकता है तो इसकी जानकर ही आपको holding analysis के उपर हैं पता चलेगा क्योंकि previous return जो दे चुका है दे चुका है जिसने और रेड़े इन्वेस्ट किया उनको तो अच्छा कासा return मिला होगा लेकिन यदि को फ्रेस बाय करना चाहते हैं तो return क्या मिलेगा समझना होगा को holding analysis में तो चलिए हम लोग next topic इसके बात करते हैं next topic इसका आता है एन्वे के उपर में तो यदि हम लोग देखें तो आज की डेट में इसका एक एन्वे का प्राइस है रेटिंग की बात करते हैं तो यह 5 star rating mutual fund है यह एक अच्छा positive चीज यहां पर देखने को मेर रहा है इसमें आप minimum SIP amount 500 रुपया का लगा सकते हैं और इसका जो fund size है वो 9999 करोर का है यानि कि 9899 करोर का है इसका पूरा fund size है अब बात कर लेते हैं अगर आप इस mutual fund में कुछ पै का पैसा जमrit होता साथ हुग्या आपको मिलता numéro 54 5,50упा को तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में आप का पैसा जमनल कहता 1000 लाग मुष्धा 1 dw DualALLY करें तो एक साल में आपका पैसा एक लाख रुप्या दो लाख ₹95 एक सो संतावन रुप्या रुप्या और पांस साल में आपका एक लाख ₹ 3213 रुप्या होता अगर आपने अभी तक आप अपना अपना अपन धॉपन नहीं की और करना charging इसके अंदर हम दोग stock holding की बात करते हैं तो इसके अंदर जो total stock listed हो टोटल 22 stock listed है अगर हम इसवा top 10 वास के sector पाज इसकास करते हैं तो पहला नम आता है globalization इंडिया लिमेटेड ध है ल्लींटेस्थ इंडिया लिमेटेड इंडिक्सटेन जेडरी State Projects Limited, Construction, Geometaw Limited Service, Max Healthcare, Institute Limited Healthcare के छेत्र में है अगर हम लोग इसकी Holding Analysis को देखें तो Equity पे है 93.1% Debit पे है 5.5% और Cash पे है 1.4% अब इस Equity को Sector वाज अगर हम लोग देखें और आहीं पर आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से यह जो मुचल पंड़ वो बिहेब करने वाला है आने वाला टाइन टेक्नोलोजी पे हैं 15.7 फाइनसियल पे है 14.5 कम्यूकेशन पे 13.3 कंजुमर डिक्स टेक्निक पे 12.7 ओटो मॉइल पे 11.2 कैपिटल गोड्स पे 9.8 यहां से जब हम लोग टॉप फूर इसका एक्क्विटी सिक्टर एक लोकेशन को अगर देखेंगे तो आता है टेक्नोलोजी फाइनसियल कम्यूकेशन एंड कंजुमर डिक्स टेक्निक टेक्नोलोजी के छेत्र में इंडिया काफी आगे निकल रहा है यह एक अच्छा पोजिशन इनका है फाइनसियल पर भी काफी अच्छा पोजिशन पर कम्यूकेशन भी ठीक है लेकिन कंजुमर डिक्स टेक्नरी के जगा पर यदि अहीं पर यह कंस्ट्रक्शन वाला बारा पॉइंट साथ रहता तो फिर यह क्वांट मुच्च वारी मोतिलाल ओस्वाल क्या फंड आए डूद आपना एक्वेटिस सेक्टर में थोड़ा सा चेंजेस कर सके लिए धी कंस्ट्रक्शन को बढ़ा दे तो फिर यह मुच्वाल फंड बहुत आगे तर निकल जाएगी अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी एडवांस रेशियो का इसका एडवांस करना होगा अगर करते हैं तो आपको 500 रिटन एंड रेंकिंग का और आहीं पर आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस मुच्वाल फंड के अंदर इंवेश्ट करना चाहिए या पिर नहीं करना चाहिए तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग मोहतिलाल शुल मिटक्वा पर जो फंड रिटन है एक साल में 59.3 तीन तीन साल में 58.4 पांस़ां 29.4 और एनसरा चोब्सपुशा पर चौका वहीं पे इस काटेग्री का जो एबरेजे़ रिटन रहता है एक साल में 55 तीन साल में 25.8 पांस साल में 24.9 यहाँ पे कैटेगरी आबरेज रिटन करने का मतलब ह पारे मिटक्याप मुच्वल फंड है उनका और एबरेज रिटन एक साल में कितना रहता पचपन तीन साल में 25.8 पांस साल में 24.9 का है और यहां पर देखा जाए तो मोतिलार और मिटक्याप फंड हमेशा अपना कैटेगरी एबरेज से एक ज्यादा रिटन आपको निकाल करक रखते हैं अगर आपने औरेडी इन्वेश्ट किया है तो फिर आप अपना इसाइप या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे अगर इसके आसपास हम लोग इसी तरीके का सिमलर फंड की बात करते हैं तो वह है मोतिलाल ओस्वाल मिटक्याप फंड डायड ग्रोथ वांट मि अगर आप इन्वेश्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालते हैं तो फिर आपको यहाँ पर एक परसंट का एक जिट लोड देना होगा और इस्टाम डूटी की बात करते हैं तो इस्टाम डूटी है जिरो पॉंट जिरो फाइफ परसेंट अब इसकी टैक्स इंप् यहाँ पर सिंपली एक चीज़ समझना टैक्स इंप्ले रिटरंस आर टैक्सेड एट 50% एप्यों रिडियम बिफोर वन यह यह यदि आप इन्वेश्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकाल लेते हैं तो फिर आपको 15% का यहाँ पर टैक्स देना होगा लेकिन यदि एक साल के बाद आप इससे पैसा निकालते हैं और आपका एक साल में जो फाइनेंसियल जो प्रॉफिट हो रहा है वो एक लाग प्लस का यदि प्रॉफिट है तो आपको यहाँ पर दस परसेंट का टैक्स देना होगा तो सिंपल एक चीज़ समझते हैं यदि आप परसेंट का टैक्स देना होगा अब हम लोग समझते हैं इसकी फंड हाउस एन इन्वेस्मेंट अब्जक्ट्स को तो मोतिलाल ओस्वाल मुच्वल फंड टोटल असिस्ट में इंडिया पे 19 नमर पे रहेंग करता है यह मुच्वल फंड इस्टार्ट वया 29 दिसंबर 2009 को इस यह मुच्वल फंड इस्टार्ट वया 29 दिसंबर 2009 को अभीरुप मुखरजी, अकाज सिंगानिया, सिदात बोजतरा अभी इसका करेंट फंड मनेजर है इस फंड का करेंट लिए असिस्ट अंडर मनेजमेंट है एक 5749 क्रोड का और लेटेस्ट ने भी है 94 रप्या 88 पैसा बात करते हैं मोतिलाल ओस्वाल मिटकेप फंड डायड गुरोथ यह एक काफी हायरिक्स मुच्वल फंड है इसमें मिनिममम SIP एमांट 500 प्या का सेट किया गया है और मिनिममम लंसम भी 500 प्या का सेट किया गया है अगर आप इन्वेस्ट के आवा पैसा एक साल के अंदर नि करके